नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। Friends, आज के वीडियो में बालों को सुंदर घना बनाने के लिए एक ऐसा नुस्खा लेकर आया हूं जिससे कि ना आपके बाल झड़ेंगे ना टूटेंगे। तो बालों का झड़ना, गंजापन और बालों में रूसी या बालों में ज़्यादा तैलीयपन होने की वजह से आप परेशान हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है। तो इसमें हम लेंगे Multani mitti. देखिए, Multani mitti पुराने समय से ही उपयोग में लाई जा रही है और इसमें हम लेंगे गुलाब जल। तो गुलाब जल जो होता है जो हमारे चेहरे को निखारने के लिए भी होता है और ये बालों के लिए भी अच्छा होता है। गुलाब की पत्तियों को पानी में कुछ समय के लिए भिगोकर गुलाब जल बनाया जाता है। यह त्वचा पर नर्म रहता है और उसे ताजगी प्रदान करता है। तो अपने खूबसूरत बालों के लिए Multani mitti और गुलाब जल का प्रयोग करना मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो गुलाब जल और Multani mitti बालों के लिए बहुत अच्छी होती है। देखिए, इन दोनों में तेल को सोखने की क्षमता होती है, इसलिए तैलीय बालों से निजात पाने के लिए गुलाब जल और Multani mitti का मिश्रण तैयार करके बालों में लगाया जाता है। इससे आपके बाल मुलायम और चमकदार बन जाते हैं। तो देखिए, Multani mitti में एंटी एजिंग, मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज होती हैं। इसमें क्या होता है कि Multani mitti जो प्राकृतिक क्लींजर की तरह काम करती है, जो हमारे बालों में छुपी मैल और गंदगी को साफ कर देती है। और Multani mitti में मॉइस्चराइजिंग और क्लींजिंग प्रॉपर्टी के साथ साथ हमारा ये जो गुलाब जल है इसमें टोनिंग प्रॉपर्टीज होती है, जो हमारी स्किन को अच्छी तरह टोन करता है और बालों की जो स्किन होती है उसमें जमा मैल और गंदगी को निकाल देता है। तो तैलीय बालों में सामान्य रूप से इन दोनों का प्रयोग किया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नुस्खा किस प्रकार हमें बनाना है। तो इसके लिए देखिए, आपको चाहिए गुलाब जल और Multani mitti. मैं सारा कुछ आपको बता ही चुका हूँ गुलाब जल और Multani mitti के बारे में। तो इस तरीके से खाली कटोरी ले लेंगे और उसमें लेंगे हम एक चम्मच Multani mitti. अब हम लेंगे गुलाब जल। गुलाब जल को इस मात्रा में लेंगे कि ये गाढ़ा पेस्ट बन जाए बालों में लगाने के लिए। तो इस तरीके से लेने के बाद चम्मच की सहायता से इसको हम ऐसे पेस्ट बना लेंगे। देखिए, गुलाब जल कम रह गया तो इसमें थोड़ा सा और ले लेता हूं मैं। तो बालों को शाइनी, ना आपके बाल झड़ेंगे ना टूटेंगे इस नुस्खे को उपयोग करके। Multani mitti जितनी फायदेमंद हमारे स्किन के लिए होती है, चेहरे के दाग धब्बे, चेहरे को मुलायम बनाने के लिए होती है, उतनी ही फायदेमंद हमारे बालों के लिए होती है, क्योंकि इसमें मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज और क्लींजिंग की प्रॉपर्टी होती है, यानी कि ये जमा मैल और गंदगी को साफ करती है। तो इस तरीके से हमारा ये पेस्ट बनके तैयार है। अब इसको हम उंगलियों की मदद से बालों के स्कैल्प पर यानी बालों की जड़ों पर हम लगाएंगे और ऐसा लगाने के बाद आपको 10 मिनट तक सूखने के लिए ऐसे ही रख देना है और फिर आपको अच्छे माइल्ड किसी शैम्पू से अपने बालों को धो लेना है। आप देखेंगे कि आपके बालों में चमक आ गई। इस प्रकार आप इस नुस्खे को हफ्ते में 3 बार उपयोग करें। तो चलता हूँ, एक नई वीडियो में आपसे मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।